पार्शियुनी से करीब 12 किलूमिटर की दूरी पर डोरली ग्राम में रहने वाले बिकॉम की छात्रा ने अपने ही घर की बात्रूम में ओडनी से फास्ति लगा कर आत्मत्या की घटना सुबह करीब नौ बश कर 45 मिनिट पर सामने आई है पार्शियुनी के समेब डोरली ग्राम में रहने वाली तेजस्विनी प्रकाश बलके उम्र 19 साल सुबह नहाने घर में बात्रूम में गई थी माता पिता बहन सब घर में थे तेजस्विनी ने अपनी ही सलवार की ओडनी गले में लपेटे हुए फासे लगा ली पिता नहाने क की तैयारी कर रहे थे कि लड़की अब तक नहाकर नहीं आने की वजह से तेजस्विनी को आवाज लगाई गई पर भीतर से किसी भी प्रकार का जवाब नहीं आने से पिता परेशान होकर छट से देखने गए तब ही तेजस्विनी फासी के फंदे पर जुलती दिखाई दे सब के सब भौचक हो गए तुरंट बात्रूम का दर्वाजा तोड़ते हुए मित रे गए तब तक तेजस्विनी मृत दिखाई दी पार्शेवनी पुलीस को घटना की जानकारी मिलते ही पुलीस घटनास्तल पर मौना करते हुए शव को पार्शेवनी ग्रामीन अस्पताल में दाखिल किया गया डॉक्टर उन्हें जाज परताल करने के बाद तेजस्विनी को मृत खोशित किया पच्छात मृतक का शव इच्छेदन किया गया घटना की जाज पार्श उनी पुलीस कर रही है मृतक तेजस्विनी कोरार इस्तित तायवारे कॉलेज में बिकॉम की च्छात्रा थी